आइए सर, कैसा लगा आपको हमारा घर?
अरे घर तो आपका काफी खूबसूरत है और आपकी वाइफ भी।
वैसे इस मामले में मैं बड़ा लकी हूँ।
तो दोस्तों आज हम जानेंगे Cine Prime web series Rajni Kaand episode 3 के स्टोरी के बारे में। एपिसोड 1 और 2 की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप देख सकते हैं। तो एपिसोड 3 के स्टार्टिंग में दिखाया गया है कि रजनी सुबह किचन में खाना बना रही होती है, तभी उसका पति पीछे से आता है और उसे पकड़ लेता है। तो रजनी कहती है ये क्या हरकत कर रहे हो? तो उसका पति कहता है जब बीवी आधी नंगी होकर खाना बना रही हो तो ऐसी हरकत तो होगी ही। और रजनी से कहता है कि रजनी मुझे मेरी खोई हुई जॉब मिल गई है। तो रजनी कहती कॉन्ग्रेचुलेशंस, पर यह कैसे हुआ? तो उसका पति कहता है घर में किसी ने पेन ड्राइव भेजा था, तो मैंने उसे देखा तो उसमें वो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स मिले जो गुम हो गए थे और उसका इल्जाम मेरे पे लगाया गया था। अब मैंने वो डॉक्यूमेंट्स बॉस को ईमेल कर दिए, तो बॉस का मुझे कॉल आया और कहा कि तुम जल्दी जॉब ज्वाइन कर लो। तो रजनी कहते वाह आज तो दो दो गुड न्यूज है। तो उसका पति कहता है दूसरी गुड न्यूज कौन सी है? तो रजनी कहती है आज मेरे बॉस घर पर डिनर करने आ रहे हैं, इसलिए डिनर बना रही हूँ, तुम भी जल्दी घर आना, साथ में डिनर करना है हमें। फिर नेक्स्ट सीन में बॉस ऑफिस में बैठे हुए रजनी को मिस करता है कि आज शाम में रजनी के घर जाकर उसकी अच्छे से लूंगा, कमाल की है साली रजनी। और प्यून को बुलाकर एक गिफ्ट देता है और कहता है इसे रजनी मैडम के घर देकर आओ। तो प्यून रजनी के घर जाता है तो रजनी अकेली रहती है। तो प्यून उसे गिफ्ट देता है और कहता है रजनी मैडम मुझे आपके और बॉस के कांड के बारे में सब कुछ पता है और मेरे पास उसका सबूत भी है। मैंने अगर वो सबूत आपके पति को दिखा दिए तो आपका पति आपकी ऐसी लेगा और आपका घर बर्बाद हो जाएगा। तो रजनी डर जाती है और कहती है कि तुम्हें क्या चाहिए, कितने पैसे चाहिए बताओ मुझे। तो प्यून कहता है पैसे नहीं चाहिए, पैसे बहुत है मेरे पास, मैं पुराने ख्यालात का हूँ, धन के बदले धन लेता हूँ और तन के बदले तन लेता हूँ। तो रजनी समझ जाती है कि इसे क्या चाहिए और फिर रजनी प्यून को बेडरूम में लेकर जाती है और उसका केला चूसकर उसे हल्का कर देती है। प्यून बहुत खुश हो जाता है और कहता है मैडम ये राज सिर्फ हम दोनों में ही रहेगा। फिर शाम में रजनी का पति आता है और फ्रेश होने चले जाता है। उसके बाद बॉस विस्की की बोतल लेकर आता है और दरवाजा खोलते ही रजनी को किस करने लग जाता है। फिर जैसे ही उसका पति आता है तो ये दोनों ऐसे दिखाते हैं कि कुछ हुआ ही नहीं। फिर बॉस और रजनी का पति दोनों विस्की पीते हैं और रजनी किचन में रहती है। तो बॉस बर्फ लेने के बहाने किचन में जाता है और फिर से रजनी को किस करता है। फिर बॉस रजनी के पति को ज्यादा दारू पिलाकर टल्ली कर देता है। रजनी का पति टल्ली होकर बेड पर सो जाता है और फिर बॉस उसी के बेड पर रजनी को जम कर लेता है और इसी के साथ एपिसोड 3 खत्म हो जाता है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको Rajni Kaand web series episode 3 की स्टोरी? अगर पसंद आई तो इसे लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम ऐसे ही स्टोरीज आपके लिए एक्सप्लेन करते रहे। धन्यवाद।